हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल SRS Learning में। बच्चों, ये आपकी हिंदी की बेटा सिक्स्थ क्लास की Worksheet है। Worksheet की जो संख्या है, कार्यपत्रक की जो संख्या है वो है बाईस ट्वेंटी टू और जो हमारी डेट है वो है दस दिसंबर दो हज़ार बीस। बच्चों, Worksheet स्टार्ट करने से पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ, आपका धन्यवाद करती हूँ कि आज हमारा क्या है, हज़ार सब्सक्राइबर आपकी वजह से पूरे हो गए हैं। इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। ऐसे ही अपना आशीर्वाद हमारे साथ रखिए, हमारे बहुत जल्दी क्या है दो हज़ार सब्सक्राइबर बहुत जल्दी होंगे। इसके लिए बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। अब हम आते हैं अपनी Worksheet पर। जो चैप्टर चल रहा है वो क्या चल रहा है हमारे ऐसे ऐसे एकांकी, जो जिसका क्या है आज भाग दो है। एक भाग हम पहले पढ़ चुके हैं, जो हम पहले पढ़ चुके हैं वो हम एक बार क्या है रिवाइज कर लेते हैं। इस बॉक्स में क्या है कि पिछले कार्यपत्रक में हमने जाना कि एकांकी का अर्थ होता है एक ही अंक पे पूरा होने वाला नाटक। क्या है, एक ही बारी में क्या है जो पूरा हो जाता है नाटक, उसको हम बोलते हैं एकांकी। सरल शब्दों में कहें तो कहें तो, तो छोटा नाटक जिसमें एक ही अंक हो, हो। ऐसे ऐसे पार्ट में मोहन एक तख्त पर लेटा है। आठ नौ वर्ष के लगभग उम्र का होगा। जो मोहन है वो कम से लगभग कितने का होगा, आठ नौ वर्ष का। तीसरी क्लास में पढ़ता है। इस समय बड़ा बेचैन जान पड़ता है, बार बार पेट को पकड़ता है। उसके माता पिता पास बैठे। इतना हमने क्या है, हमने पहले की Worksheet भाग वन में हमने पढ़ा है। अब हम उसके आगे पढ़ते हैं। ये क्या है, संवाद के रूप में हमें बता रखा है कि माँ पुचकार का जैसे होता है ना, माँ तो पुचकार का पूछती है, हाँ बच्चे क्या पुचकारती है, कहती है ना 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 ऐसे मत कर, अभी ठीक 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 हुआ जाता है, अभी डॉक्टर को बुलाया है, ले तब तक सेक ले। उसे क्या है वो चादर हटाकर पेट पर बोतल, जैसे होता है ना कि जब हमारे पेट में दर्द होता है तो मम्मियाँ या जो भी हमारे देखभाल करते हैं हमें क्या है ये जो बोतल होती है रखने वाली गर्म वो दे देती हैं। फिर मोहन के पिता की ओर मुड़ती है। इनसे कहीं कुछ अनशन तो नहीं खा लिया, वो कहती है कि इसने कुछ अनशन तो नहीं खा लिया। पिता कहाँ, कुछ भी नहीं, सिर्फ एक केला और एक संतरा ही तो खाया था। अरे यह तो दफ्तर से चलने तक कूद कूदता फिर रहा था, बस अड्डे पर आ, आकर यकायक बोला जी पिताजी मेरे पेट में कुछ ऐसा ऐसा हो रहा है। मतलब वो कह रहे हैं कि अब तक तो सही था लेकिन अचानक ही ये कहने लगा ऐसा ऐसा हो रहा है। माँ माँ कह रही कैसे? पिता बस ऐसे ऐसे करता रहा। मैंने कहा अरे गड़बड़ होती है, तो बोला नहीं। फिर मैंने पूछा पूछा चाकू सा चुभता है, तो जवाब दिया नहीं। गोला सा फुट फूटता है, तो बोला नहीं। जो जो पूछा उसका जवाब नहीं। बस एक ही रट लगाया लगा रखा है, ऐसा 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 होता है। माँ हंसकर <laughs> हंसी की हंसी, दुख का दुख, यह ऐसा ऐसा क्या होता है, कोई नई बीमारी तो नहीं है? बेचारे का मुंह कैसे उतर गया है, हवाइयाँ उड़ रही हैं। ऐसा हमारी जो माएँ होती है, कुछ भी हमारे पास थोड़ा सा भी हमारे पे होती है तो क्या होती है, घबराहट सी हो जाती है, ठीक है ना। फिर पिता अजी एकदम सफ़ेद पड़ गया था, खड़ा नहीं रहा रह गया, बस में ही बस में भी नाचता रहा, मेरे पेट में ऐसा ऐसा हो रहा है, ऐसा ऐसा हो रहा है, ऐसा होता है। मोहन जोर से कराकर माँ ओ माँ।
माँ, ना ना मेरे बेटे, मेरे लाल ऐसे नहीं। अजी, जरा देखना डॉक्टर क्यों नहीं आया? इसे तो कुछ ज़्यादा ही तकलीफ़ जान पड़ती है। ये ऐसे ऐसे तो कोई बड़ी बीमारी, बड़ा ख़राब बीमारी है, वो कह मतलब उसे तो पता नहीं था क्या है तो कहती है कि ये ऐसी ऐसी तो बड़ी ख़राब बीमारी है। देखो ना कैसे लौट रहा है। ज़रा भी कल नहीं कल नहीं पड़ती मत मतलब उसको कुछ सा भी आराम नहीं पड़ता। हींग, चूरन, पिपरमेंट सब दे चुकी हूँ। वैद्य जी आते ही हो, आ, वैद्य जी आ आ जाते। वो कहती, मैंने इतना सब कुछ दे दिया, जब भी इसको कोई आराम नहीं पड़ता, वैद्य जी आ जाता तो अच्छा रहता। अब बच्चों हमने क्या है, ये पूरा हमने वाक्य पढ़ लिया। अब हम इसके क्वेश्चन उत्तर करते हैं, वो आपके लिए बच्चों लिखा हुआ है। प्रश्न नंबर फ़र्स्ट, पाठ में ऐसे ऐसे जानने के लिए पिता ने मोहन से क्या क्या सवाल पूछे थे? तो ये आपके लिए प्रश्न है कि <clears throat> उत्तर है कि पाठ में ऐसे ऐसे जानने के लिए पिता ने मोहन से पूछा, मोहन क्या पेट में गड़बड़ हो रही है? क्या चाकू सा चुभता है? क्या गोला सा फूटता है? उन्होंने क्या तीन क्वेश्चन पूछे थे, वो आपके लिए हमने लिख दिया है कि ठीक है। तो बच्चे ये आप यहाँ से देख के बेटा ज़रूर लिख लेना। फिर क्या है कि दूसरा क्वेश्चन क्या है कि माँ मोहन के ऐसे ऐसे कहने पर क्यों घबरा रही थी? माँ माँ मोहन के ऐसे ऐसे कहने पर इसलिए घबरा रही थी क्योंकि वह बीमारी का नाम नहीं पता था, क्योंकि जो बीमारी का क्या है नाम नहीं पता था, बता रहा था। बस पेट पेट पर हाथ रखकर ज़ोर ज़ोर से करा रहा था। वह ऐसे ऐसे का कोई नई बीमारी समझ रही थी। वो क्या है, वो जो वो बार बार कह रहा था ऐसा ऐसा हो रहा है, ऐसा ऐसा हो रहा है, तो क्या है वो सोच रही थी कि ऐसा ऐसा कोई नई बीमारी क्या है उत्पन्न हुई है, इसलिए वो घबरा रही थी। अब हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या है कि इसने कहीं कुछ अंड तो नहीं खा लिया। वाक्य में अंड शंट का जो मतलब है हो सकता है वो क्या हो सकता है, वो क्या हो सकता है? वाक्य में अंड शंट का मतलब बेकार की चीज़ों, चीज़ें खाने से हो सकता है। वो क्या है, जो कहते हैं ना अंड शंट तो नहीं खा लिया, वो क्या कहते हैं कि ये बेकार की चीज़ें जो हम खा लेते हैं उसको ही क्या है इस वाक्य में इसका मतलब अंड ये अंड शंट हो सकता है। अब क्या है, ऐसे ऐसी बीमारी को दूर करने के लिए माँ ने क्या क्या उपाय किए उसको लिखे। तो क्या क्या उपाय किए थे उन्होंने? माँ ने निम्न उपाय किए जैसे हींग, चूरन, पिपरमेंट आदि क्या है उस मोहन को दे दिया। तो बच्चों ये आपकी आज की बेटा Worksheet है जिसमें हमने आपके पूरे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, लिख के लाए हैं आपके लिए और कोशिश की है कि आपको समझ में आया होगा। हर बार की तरह इस वीडियो में भी कहूँगी बच्चों में अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। ये आप, ये हमारे लिए आपका जो मत है कि आपको अच्छा लग रहा है हमारे लिए बहुत प्रीशियस है। और बच्चों जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा साथ में और शेयर भी कर दीजिएगा। और बच्चों ये एक बार ये आपसे गुजारिश है, ये याद रखिए कि हमारा जो चैनल है वो केजी क्लास से नाइन्थ क्लास तक के बच्चों Worksheet बनाता है, प्रोवाइड करता है आपको एक दिन पहले या दो दिन पहले, तो प्लीज़ ज़रूर जाके देखिएगा। हो सकता है ऊपर नीचे थोड़ी Worksheet हो जाए तो प्लीज़ एडजस्ट कर लेना। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं आगे की Worksheet के साथ और हमेशा खुश रहिए बेटा, हर बार की तरह कोविड नाइन्टीन से बच के रहिए, आप हमारे लिए अनमोल हो।
तो इस ध्यान सावधानी बरतिएगा, मास्क लगाओ जहाँ भी जाओ, वैसे जाओ मत, अगर हो सके तो जाओ तो मास्क लगा के जाओ, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करो जिसे दो गज दूरी कहते हैं, और घर पर आओ तो नहाओ या अपने हाथ मुँह धो या अपने साबुन से हाथ धो या सैनिटाइज करो। ठीक है बच्चों, मिलते हैं आगे की Worksheet के साथ। बाय बच्चों।